तो नेपाल वर्सेस यूएई के बीच फाइनल मुकाबला खेले जाने वाला है। आज देखा जाए ओबेंडेड हो गया, मात्र और चार ओवर का खेल हो जाता था, हम लोगों का डिक्लेयर हो जाता। रिजल्ट काफ़ी बेहतर जा रहा, सेम टीम यहाँ पर देख सकते जीएल विन करने के करीब था। वीडियो के अनुसार लोग जीएल के रैंक दस के अंदर भी चल रहे थे, मिनी जीएल भी विन करने के कागार पे थे। ये मुकाबला नहीं, पूरे के पूरे सीरीज, इस सीरीज का उठा कर देखोगे तो हम लोगों ने मिनी जीएल और बहुत सारा रुपये अर्न भी किए हैं। हालांकि यह मुकाबला ओबेंडेड हो गया, कल भी ओबेंडेड हुआ, तो ये सब होते रहता है, इससे हम लोगों को घबराना नहीं चाहिए, फैंटेसी है। लेकिन यह फाइनल मुकाबले में हम लोग ज़बरदस्त तरीका से खासकर जीएल पे फोकस करने वाला है। क्यों जीएल आने के पूरे पूरे संभावना है, क्यों यह सीरीज हम लोगों के लिए बेहतर हुआ है और ये फाइनल मुकाबले में भी होगा, सारा कुछ मैं वीडियो पे बताऊंगा, कहीं आपको जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों अगर यदि आप इस मुकाबले को खेलना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट भी मिलेगा। तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो मेरे भाई हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिंक या फिर कमेंट पे पिन किया गया होगा, उनकी सहायता से जुड़ोगे तो ये ओरिजिनल चैनल पे चले आओगे। यहाँ पर बिल्कुल फ्री टीम प्रोवाइड किया जाता है। तो दोस्तों अब तक तो हम लोग ये कह रहे थे कि इस मुकाबले में नेपाल के विन करने के चांस है अधिक है, इस मुकाबले में यूएई के तो कुवैत हार सकता है तो ओमान हार सकता है, लेकिन भैया दोनों कड़क टीम है, कौन विन करेगा कौन लॉस करेगा कहना मुश्किल है, क्योंकि दोनों टीम जबरदस्त है, तभी तो दोनों टीम फाइनल पे आया है। लेकिन नेपाल अपना लास्ट मुकाबला किस प्रकार खेल के आ रहे उस पर तो नजर डाल सकते हैं। रोहित पौडेल यहाँ पर चौरानवे, कुशल माला यहाँ पर संतावन, साथ में आपको पार्ट टाइम गेंदबाजी, तो यहाँ पर थोड़ा सा फोकस करना बड़े बड़े प्लेयर के यहाँ पर होने वाला है खेल। यह भी नो रिजल्ट रहा, लेकिन केसी करण ने अपना काम कर दिया था, आधे टीम को पवेलियन भेज दिया था अकेले पे। वो थोड़ा देर रुकते तो सारे टीम को वो भेज देते, खैर कोई नहीं, सारे प्लेयर को भेज भेज देते, टीम को तो नहीं। इस कामी ने भी एक विकेट ले गए, ललित राजवंशी दो ओवर डाला, अभी संदीप लामिछाने आने बाकी थे। तो नेपा-, नेपाल का गेंदबाजी अटैक बहुत ज़्यादा बेहतर है बल्लेबाजी के तुलना में, ये नो डाउट। खैर यहाँ देखा जाए नेपाल का तो यहाँ पर एक सौ सत्तावन पे ऑल आउट हो गए, लेकिन दिक्कतें नहीं थी क्योंकि इनके गेंदबाजी अटैक नेपाल का सबसे बढ़िया है सीरीज में देखा जाए तो। और यहाँ पर संदीप लमिछाने ने पाँच और सोपाल कामी ने यहाँ पर तीन ले गए और ललित राजवंशी दो, इनको जो है यहाँ पर एक कम नब्बे रनों के अंदर ऑल आउट कर दिया। तो नेपाल का गेंदबाजी अटैक बहुत बढ़िया है बल्लेबाजी की तुलना में।
दोस्तों यही यूएई की बात किया तो यूएई का नेपाल से थोड़ा सा मुझे इनका बल्लेबाजी क्रम अच्छा लगता है, इनका टॉप जो है वो थ्री। ये लकड़ा का फॉर्म थोड़ा सा गड़बड़ है, मैं अक्सर इन पर रिस्क लेता हूँ, आपको पता है। मोहम्मद वसीम और अरविंद इन दोनों के ऊपर निर्भर करेगा कि यूएई कितना बड़ा स्कोर खड़ा कर पाती है। अंत पे आसिफ खान अटैकिंग बल्लेबाज, इनके अलावा इनके दो सबसे बढ़िया ऑलराउंडर मुस्तफ़ा और अफजल खान। अफजल खान काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, वो पावर प्ले में गेंदबाजी करते हैं, तो एक बढ़िया स्पिनर है। इनकी गेंदबाजी देखी जाती है, यहाँ पर गेंदबाजी यहाँ पर देखा जाए इस प्रकार से रही कि मियप्पन गुगली का ज़्यादातर इस्तेमाल करता है, लेग ब्रेक गेंदबाज है, तीन विकेटें ले गए। बी हामिद की बात की जाए, इन्होंने दो विकेट, और यहाँ पर जहूर खान जो कि फास्ट गेंदबाजी करता है एक विकेट ले गए, यॉर्कर के लिए जाने जाते हैं। हालांकि पूरा गेम होता था यूएई हार भी सकती थी। इनके अलावा दोस्तों बहरीन के खिलाफ यूएई का देखा जाए, बहरीन को 116 रनों का अंदर पूरी खाने चित कर दिया था और यहाँ पर चार विकेट अफजल सात मेडन के साथ चार विकेट। भैया ये गेंदबाजी किया कि क्या किया, गजब का, दस ओवर में सात मेडन डाले और चार विकेटें ले, भाई इतना जबरदस्त गेंदबाजी। मुस्तफ़ा भी चार मेडन के साथ दो विकेटें और मियप्पन ने भी यहाँ पर दो मेडन के साथ दो विकेटें ले गए। बाकी इनका ज़्यादा कुछ रहा नहीं, ओपनर को तो सस्ते में निपटा गए, लेकिन अरविंद और मुस्तफ़ा ने दोनों ने जमकर खेला और इस छोटे लक्ष्य को आसानी से हासिल किया। अब दोनों कांटे की टक्कर टीम है। I don't know, मैं ये नहीं जानता कि कौन सी टीम विन करेगा, लेकिन इतना तो मैं बोल सकता हूं कि नेपाल थोड़ा सा यूएई से दो पाँच परसेंट ज़्यादा मान सकते हो, ज़्यादा नहीं। तो सीधे चलिए कॉम्बिनेशन पे बात करें, क्योंकि यह कॉम्बिनेशन खास होने वाला है, बड़े प्लेयर पे रिस्क लेने वाले हैं हम लोग, कौन सा बड़े प्लेयर फ्लॉप हो सकता है। तो दोस्तों कॉम्बिनेशन देखेंगे, लेकिन अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूं। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो ना, मैं वहां पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूं, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों यूएई का देखा जाए सेफ प्लेयर जो कि हम लोगों के टीम पे होना ही चाहिए, तो भी अरविंद का नाम आता है, मोहम्मद वसीम वसीम का नाम आता है। इनके अलावा दोस्तों यहाँ पर रोहन मुस्तफ़ा, अफजल खान का नाम यहाँ पर आता है। देखो ये भी हामिद के बाद का ठीक ठाक ये प्लेयर है, लास्ट के कुछ मुकाबले नहीं खेले थे, इनके अलावा लास्ट मुकाबले में खेले थे इन्होंने अच्छा खासा इनका रिकॉर्ड भी जबरदस्त था। फिलहाल इनको अभी साइड करके चलते हैं। इनके अलावा यहाँ पर इनका नाम आता है जुनैद सिद्दीकी का, यहाँ पर जुनैद सिद्दीकी को पिक करना होगा, सिलेक्शन पे मत जाना। नेपाल की तरफ से संदीप लमिछाने, केसी करण, इनके अलावे सोपाल कामी, यहाँ से देखा जाए रोहित कुमार पौडल, तो ये नो प्लेयर जो यहाँ पर सेफ सटीक शानदार होने वाला है। अब यहाँ पर देखा जाए अगला प्लेयर जो पिक करना चाहिए तो वो किन को पिक करना चाहिए, ये बात यहाँ पर ध्यान आपको रखना है। अब यहाँ पर अगर यदि देखा जाए तो पहले गेंदबाजी यहाँ पर कर रहा है, तो यहाँ पर मैं इनके गेंदबाज डेथ गेंदबाज जेड खान को लेना पसंद करूँगा और सेकेंड गेंदबाजी में के मियप्पन भी यहाँ पर कारगर साबित हो सकते हैं।
अब अगला जो यहाँ पर कुशल माला को पिक करना होगा क्योंकि पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं। दोस्तों फिलहाल के लिए ये टीम बनता है, लेकिन ये टीम हंड्रेड परसेंट मैं दावे के साथ कहता फाइनल नहीं होगा क्योंकि लाइनअप में चेंज होगा, टॉस अपडेट आएगा उनके अनुसार हमारा भी टीम पे चेंज होगा। लेकिन आप साठ से सत्तर परसेंट मान सकते हो कि ये एक सेफ सटीक टीम है। कैप्टन वाइस किन के ऊपर जाना चाहिए एक बड़ा सवाल है इसे तारधार मैच पे। तो हमें लगता है कि यहाँ पर कैप्टन वाइस के लिए यहाँ पर रोहन मुस्तफ़ा, यहाँ पर कैप्टन वीसी हमें लगता है संदीप लमिछाने के ऊपर जाना चाहिए क्योंकि टीम काफ़ी रिस्की है और यह मुकाबला भी रिस्की है। तो नो डाउट आप लोग ज़्यादा जो है इन्वेस्ट मत करना, जब तक मैं लाना के बाद अपडेट ना करूँ आप लोग इन्वेस्ट बिल्कुल मत करना क्योंकि जीएल के लिए बेहतर लगेगा तो जीएल यहाँ पर खेला जाएगा। तो दोस्तों फिलहाल के लिए अब ये टीम सेव करके रख लो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा। आशा करते हैं लक्ष्य बिसरी में ओल्ड भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर आए, सारे लोगों पर सरस्वती माँ की कृपा बनी रहे, इसी उम्मीद के साथ मैं अपनी वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ।